आज से कई वर्ष पहले ईनटैक के कुछ लोग मिलने आए थे। उन्होंने मुझसे गंगे नमामि कमेटी में शामिल होने का आग्रह किया था। असल में उस समय मैं हिस्ट्री आफ farrukhabad में गंगा में प्रदूषण के इतिहास पर काफी कुछ लिख चुका था। उन लोगों ने farrukhabad के लिए विस्तृत योजनाओं के बारे में बताया था। बोला था, शीघ्र ही गंगा साफ कर दी जाएगी। शहर में सीबर लाईन विछाने की बात की थी। नाले नालियों का गंगा में बहाव रोकने हेतु ट्रीटमेंट प्लान की बात भी की थी। उनके अनुसार इसके लिए साइट भी फिक्स कर ली गई थी, लेकिन ऐसा अभी कुछ भी होते नहीं दिखा। farrukhabad में अनेकों झीलें थी, जिनको माफिया व धन्ना सेठों ने प्रशासन के साथ मिलकर बेच डाला। झीलों पर आज कॉलोनियां, होटल आदि का निर्माण हो चुका है। नतीजतन बरसाती पानी का बहाव शहर की तरफ मुड़ गया, जिसके परिणाम स्वरूप गली कूचों में सात आठ फीट तक पानी भर जाता है। चौक से चारों ओर मेन रोड पर सड़क सन चौसठ से आज तक लगभग चार फीट ऊंची हो चुकी है। बरसाती पानी घरों व दुकानों में फीट दो दो फीट तक घुसने लगा है। क्या नई नाली व सड़क खोदने के बाद बनाई जाएंगी या फिर की एक फीट और ऊंची बना दी जाएंगी? पार्किंग की सुविधाओं के लिए तो बताया गया है, लेकिन शहर में कूड़े करकट के ढेर के लिए क्या व्यवस्था की जाएगी नहीं बताया गया। इसकी रिसाइकलिंग का प्लांट भी प्रस्तावित बताया गया था। प्रश्न है, जनता के बीच बिना कोई योजना प्रस्तावित किए पूरा शहर तहस नहस कर डालना कहां तक उचित है? आज farrukhabad जहां तक पहुंचा है वहां तक पहुंचने में तीन सौ वर्षों से अधिक का समय लगा था। आज इसे यूक्रेन जैसी स्थिति में लाने की परिस्थितियों में तब्दील कर दिया गया है। नेहरू रोड व लोहाई रोड आदि मेन सड़कों पर हाथ डालने के पहले प्रशासन सोच ले वो एक जिंदा शहर की हत्या करने जा रहे हैं, जिनको दोबारा खड़ा करने में पचासियों साल का समय लगेगा। शहर पर ट्रैफिक कम करने हेतु चारों ओर बाहरी क्षेत्र में हाईवे प्लानिंग होनी चाहिए थी। असल में पहले शहर के उन नेताओं व दलालों को सामने लाकर कार्यवाही करनी चाहिए जिन्होंने अनधिकृत जमीनें बेच डाली। माफियाओं पर कार्यवाही तो हुई है, लेकिन जो सत्ताधारी पार्टी की आड़ में बचे हैं उन्हें भी ऐसे ही दंडित किया जाना चाहिए।
अगर पोस्ट पसंद आई हो तो लाइक करना न भूलें, सब्सक्राइब कर दें व साथ में लगी घंटी अवश्य दबाएं।